दोस्तों बात करें तो यार ये साल PC इंडस्ट्री के लिए बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग रहा, क्योंकि इस साल आपको Snapdragon के नए प्रोसेसर मिले, Windows के अंदर कोपायलट प्लस आ गया, Windows का एक रिकॉल फीचर आया जिसे Microsoft ने खुद रिकॉल कर लिया। और हाँ, अगर मैं PC इंडस्ट्री और स्मार्टफोन इंडस्ट्री को कंपेयर करूं तो कहानी काफी अलग रहती है। एक कंपैरिजन समझाता हूं। आमतौर पर इंडिया में लगभग 50 से 60 लाख आपके laptops बिकते हैं और उसमें से भी गेमिंग laptop 5-6 लाख ही बिकते हैं एक साल के अंदर इंडिया में। वहीं स्मार्टफोन इंडस्ट्री के बारे में बात कर तो 140 मिलियन से लेकर 150 मिलियन स्मार्टफोन्स बिकते हैं एक साल में। काफी बड़ा नंबर हो जाता है, इसलिए हम इनको कंपेयर नहीं कर सकते। लेकिन एक इंटरेस्टिंग चीज देखिए कि स्मार्टफोन जैसा ही एक रिवोल्यूशन PC इंडस्ट्री में भी लाने की कोशिश की गई थी, AI के नाम पे की गई थी, ARM के नाम पे की गई थी। Snapdragon अपने इस काम में बहुत ज्यादा लीड कर रहा था। लेकिन अब 2024 जब कुछ महीने में खत्म होने वाला है तो एक क्लैरिटी बता देता हूं, रिवोल्यूशन सब कुछ करने की कोशिश करी गई थी, हर एक कंपनी ने कुछ ना कुछ अलग करने की कोशिश करी, लेकिन सच बात बताऊं सारी की सारी कंपनी फेल रही इस साल। सबसे पहले बात करते हैं Qualcomm Snapdragon की। Snapdragon ने बताऊं क्या किया था, X Elite निकाला था, X Plus वाले प्रोसेसर्स निकाले और सोचा था कि हम मार्केट के अंदर वैसा रेवोल्यूशन Windows PC में क्रिएट कर देंगे जो Apple ने मैकबुक के साथ M1 चिप इंट्रोड्यूस करके 2020 में किया। सोच उनकी ठीक थी, ये रेवोल्यूशन क्रिएट भी कर सकते थे, सारी चीजें हो सकती थी, लेकिन मार्केट में आते इनके प्रोडक्ट्स फ्लॉप हो गए। क्योंकि सिंपल सी बात है कि सेल्स कभी हुए ही नहीं इनके प्रोडक्ट्स ही। इनके प्रोडक्ट्स बहुत ज्यादा महंगे थे, इंडिया में लेकर आए, अच्छा काम किया। इंडियन पर्सपेक्टिव से बात करो, ज्यादातर laptop जो Snapdragon के साथ आए थे सबकी कीमत 1 लाख रुपए के ऊपर थी। हैवी मार्केटिंग वगैरह से भी प्रोडक्ट सेल्स में कन्वर्ट नहीं हो सके। लेकिन फिर भी Qualcomm वाले एक लंबा गेम खेल रहे हैं, देखते हैं फ्यूचर में क्या रहता है। लेकिन इसका एक इंपैक्ट Mediatek के ऊपर पड़ा। Mediatek भी प्लान कर रहा था PC इंडस्ट्री के अंदर कूदने की कि हम PC लेवल के प्रोसेसर्स हम भी बना सकते हैं, Qualcomm बना रहा है, तो उन्होंने भी पार्टनर से बात करना शुरू कर दी थी। लेकिन रिपोर्ट्स आ रही है कि उन्होंने भी छोटा सा बैक स्टेप ले लिया। उन्होंने बोला एक बार Qualcomm को कर लेने दो, क्योंकि उनकी हालत उन्होंने देख ली। अगर Qualcomm सक्सेसफुल हो जाता तो Mediatek भी यहां कूदती। अब बताता हूं फंडामेंटल प्रॉब्लम यहां पर क्या रही। देखो, सबसे पहले प्रॉब्लम यहां पर यह थी कि Snapdragon वाले जो प्रोसेसर्स थे वो ARM डिजाइन के ऊपर बेस्ड थे और ARM डिजाइन आपका पॉपुलर हुआ था Apple के MacBook M1 चिप से। वहां पे उसने रिवोल्यूशनाइज कर दिया था अपने Apple के इकोसिस्टम को। लेकिन वहां पे बेनिफिट ये था कि Apple अपना macOS बनाती है, अपना हार्डवेयर बनाती है, तो चीजें बहुत अच्छे तरीके से कंट्रोल कर रही थी। यहाँ पे क्या हुआ कि Snapdragon ने बोला हम चिप बनाएंगे और Microsoft के पास गया, उनसे बोला कि आप सॉफ्टवेयर बनाओ। Microsoft ने ARM के हिसाब से डिजाइन करते हुए सॉफ्टवेयर बनाया। लेकिन मेन प्रॉब्लम यहाँ पर ये थी कि कंपैटिबिलिटी जो पुरानी ऐप्स के साथ होती वो उतनी अच्छी नहीं थी जो पुरानी x86 आर्किटेक्चर में थी। और ये फंडामेंटल प्रॉब्लम है जो यहाँ पे Microsoft भी फेस कर रहा है, Snapdragon भी और जितने भी PC मेकर्स है वो, इसलिए कोई भी x86 आर्किटेक्चर का साथ यहाँ पे नहीं छोड़ रहा।
ऊपर से ये चिप्स गेमिंग वगैरह के लिए नहीं थी। एडवांटेज इन चिप्स के साथ ये था कि बहुत अच्छी बैटरी लाइफ निकाल सकती थी, जो कंसिस्टेंट performance होती है वो, और AI वाली performance. Even Windows Copilot plus जो रहता है वो भी इनके अंदर आपको एक्सक्लूसिवली देखने को मिला था अभी तक। लेकिन इन द एंड क्या हुआ कि पुरानी ऐप्स के साथ कंपेटेबिलिटी नहीं है, प्राइस पॉइंट बहुत ज्यादा, वो प्राइस जस्टिफाई नहीं कर पा रहे, इसलिए मार्केट में यहाँ पे इतने अच्छे तरीके से नहीं चल पाए। इसी के साथ ही apple ने M1 चिप से कहानी शुरू करी थी, वो M4 चिप पे आने वाले, और M4 चिप के बारे में ये बता सकता हूँ कि वो सिंगल कोर फास्टेस्ट चिप होती है किसी भी laptop के अंदर। लेकिन इसके साथ ही अगर मैं वापस आऊं तो Snapdragon का जो सबसे बड़ा कॉम्पिटिटर जिसको हराने की कोशिश कर रही थी वो थी Intel. अब Intel की भी कहानी 2024 में बहुत इंटरेस्टिंग थी। चलो Snapdragon नहीं चला तो Intel तो चल ही रहा है, लेकिन ऐसा नहीं था। Intel को सबसे पहले तो कंट्रोवर्सी का सामना करना पड़ा जब उसके थर्टीन जनरेशन और फोर्टीन जनरेशन के जो पुराने प्रोसेसर्स थे वो यहाँ पे फॉल्टी निकलने लगे, डेड होने लगे। इससे कई सारे लोग laptop वगैरह लेने में घबराने लगे कि कौन सा laptop ले, Intel AMD वाला। लेकिन एक बात बता देता हूँ, ये जो Intel के प्रोसेसर थे थर्टीन जनरेशन और फोर्टीन जनरेशन के, ये वो प्रोसेसर थे जो डेस्कटॉप के लिए निकाले गए थे। laptop के प्रोसेसर्स में दिक्कतें नहीं आई, और वो भी जिन प्रोसेसर्स को निकाला गया था वो एक लिमिटेड सेट था जो थर्टीन जनरेशन और फोर्टीन जनरेशन के थे। सिर्फ उन्हीं कुछ कोर प्रोसेसर्स के अंदर ही दिक्कत आई थी, जिस कारण से इतना बड़ा बैकलैश Intel को लेना पड़ा। इसके साथ ही Intel की जो फाइनेंशियल स्टेट्स थी वो भी काफी तेजी से गिरने लगी, और इस साल उनकी स्थिति इतनी अच्छी नहीं थी। यानी कि इतने सालों से इतनी पुरानी कंपनी है, बहुत अच्छा कर रहे थे लगातार, लेकिन ये साल उनके लिए बहुत ज्यादा खराब रहा। यहां तक कि इतना ज्यादा खराब रहा था कि खबरें आने लगी थी कि इसी रफ्तार से अगर Intel चलने लगी तो कहीं भी बैंकरप्ट ना हो जाए। और इवन रिपोर्ट्स तो यहां तक आने लगी थी कि Intel वाले अपना जो फाउंड्री डिवीजन होता है जहां पे चिप फैब्रिकेट करते हैं वो भी बेच सकती है। और बीच में न्यूज आई थी कि क्वालकॉम बहुत इंटरेस्टेड है Intel को एक्वायर करने के लिए, यानी कि Intel का चिप बिजनेस, PC बिजनेस कुछ ना कुछ यहाँ पे अपने अंदर कर सकते हैं क्वालकॉम वाले, और उससे अपने आप को एक एडवांटेज दे सकते हैं। इवन आपको याद नहीं तो कुछ साल पहले क्या हुआ था कि Intel का फाइव जी मॉडेम बिजनेस था जिसे apple ने तक एक्वायर कर लिया था। तो हाँ यार, Intel के साथ कहानी अच्छी नहीं चल रही। हालांकि उन्होंने भी अल्ट्रा सीरीज टू नाम के प्रोसेसर्स निकाले जो Intel अल्ट्रा कोर सीरीज आती है, और उसके अंदर स्पेशलिटी ये थी कि उन्होंने बैटरी लाइफ प्रॉमिस करी एक्स एटी सिक्स आर्किटेक्चर पे, और वो भी ए आर एम से बेटर। मैंने एक laptop उसका देखा जिसके अंदर क्लेम किया जाता है उसमें सत्ताईस घंटे बैटरी चलेगी और performance भी अच्छी देगा, और सैंतालीस टॉप्स की जो AI performance होती है वो देगा। कहने का मतलब है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अच्छी देगा, बैटरी अच्छी देगा, यानी कि जो काम आपका Snapdragon वाला कर रहा है वो काम हम भी कर सकते हैं। लेकिन मेन बात है कि Microsoft के साथ क्वालकॉम की डील ऐसी है कि को पायलट प्लस जो रहता है ना वो एक साल तक वहां चलेगा और आगे चल के अपडेट्स उसके फीचर Intel के पास आएंगे। लेकिन Intel जो था वो उसने ये बात मानी कि AI वाली जो रेस थी वो यहाँ पे थोड़ा सा उसमें लेट हो गया। ये Intel की एक बहुत बड़ी गलती थी। और Intel के साथ देखने वाली बात है कि 2025 में कमबैक कैसे करते। इसके साथ ही बात करें तो जिस कंपनी ने बहुत अच्छा काम किया वो थी AMD, जिसने अपने चिप्स भी निकाल दिए, एआई कैपेबिलिटीज भी निकाल दी, performance भी अच्छी दे दी, लेकिन प्रॉब्लम ये कि उसकी चिप्स भी जो नए आए थे राइजन 9000 सीरीज के ऊपर जेन 5 आर्किटेक्चर के साथ, यार वो भी कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाए, उनकी भी सेल्स मार्केट में कुछ खास हुई नहीं। इस आज के समय में बात करें तो राइजन एक अच्छा काम करता है, लेकिन सेल्स फिगर्स के मामले में उसकी सेल्स पिछले 10 साल में सबसे कम है। और राइजन जब से निकाला था ना, जो सबसे खराब परफॉर्मिंग राइजन था इन टर्म्स ऑफ सेल जिसे लोगों ने एक्सेप्ट किया, वो लेटेस्ट लाइनअप ही थी, इवन एआई निकालने के बावजूद भी। इसके साथ ही लैपटॉप्स के अंदर ये नॉन एग्जिस्टेंट है। बजट laptop के कुछ ही लैपटॉप्स में देखने को मिलते हैं, वहां पर राइजन की 5000 सीरीज काफी ज्यादा पॉपुलर है जो आपको यहाँ देखने को मिलती है। इसके साथ ही मेजोरिटी जो मार्केट है वो Intel ने यहाँ कैप्चर कर रखा है और इसके अंदर भी अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ को पायलट प्लस को निकालना इंपॉर्टेंट है, जो अभी तक यहाँ पे आया नहीं है, लेकिन उसे आने वाले समय में अपडेट से लाया जाएगा। कहने का मतलब यहाँ पर है कि PC इंडस्ट्री के अंदर भी इंटरेस्टिंग चीजें चल रही है और 2025 एक बहुत बड़ा डिफाइनिंग ईयर हो सकता है। सबसे पहले तो 2025 में क्या क्या होने वाला है। सबसे पहले चीज Windows 10 का जो सपोर्ट है वो खत्म हो जाएगा और उसके बाद Windows 12 2025 या फिर 2026 तक आ सकता है। इसके साथ ही Windows Copilot+ जो उन्होंने निकाला था, जो आपकी ऑन डिवाइस AI यूज करेगा, यानी कि जो भी आप एआई के टास्क करेंगे वो सारे laptop आपके डेस्कटॉप के अंदर हो पाएंगे। साथ ही Microsoft का जो रिकॉल फीचर था जिसके अंदर बोला गया था हर कुछ समय बाद आपकी स्क्रीनशॉट लेगा और वो आपके डिवाइस में सेव करेगा ताकि आपके आगे चल के मदद कर सके, ये फीचर Microsoft कैसे लाती है और प्राइवेसी को किस तरीके से हैंडल करती है वो देखने वाली बात है। इसके साथ ही apple वाले अपनी एम फोर चिप को भी लाने वाले, नए मैकबुक्स आने वाले, वो एक इंटरेस्टिंग चीज होगी देखने वाली। लेकिन देखने वाली बात है कि PC इंडस्ट्री कैसे रिवाइव होती है। देखो आज के समय में क्या हो रहा है कि PC इंडस्ट्री में लोग लैपटॉप्स के ऊपर ज्यादा फोकस कर रहे हैं। इवन ज्यादातर जो कंपनीज है वो Pre Built PCs और लैपटॉप्स को ज्यादा प्रमोट कर रहे हैं क्योंकि उसे बेच पाना ज्यादा आसान है। लैपटॉप्स को आपके ऑफिस के लोग, स्टूडेंट्स, कई सारे लोग ले सकते हैं। Pre Built PCs क्या रहते हैं, मोस्टली ऑफिसेज या जो आपके कॉलेजेस होते हैं वहां की उनकी जो लैब होती है, कंप्यूटर लैब, वहां तक वो लोग रहते हैं मेंटेन। लेकिन जो Assembled PC वाला जो मार्केट रहता है ना, ये मार्केट बहुत तेजी से श्रिंक कर रहा है और आज के समय में Assembled वाले जो PCs होते हैं वो उतने ज्यादा पॉपुलर नहीं है जैसे आज से कुछ साल पहले हुआ करते थे। इवन बिफोर पेंडेमिक बात करें तो PC इंडस्ट्री थ्राइव कर रही थी। यहाँ पे पेंडेमिक के समय भी PC बिल्डिंग का कल्चर काफी इवॉल्व हुआ था, लेकिन उसके बाद से काफी बड़ा स्लो डाउन आया। डेफिनेटली इसके मल्टीपल रीजन है कि अब उतने बड़े जो रिफ्रेश होता है वो यहाँ पे नहीं आ रहा, ग्राफिक कार्ड्स अब लेट आ रहे हैं, इसके साथ ही नए इंप्रूवमेंट्स भी नहीं आ रहे और ज्यादातर जो लोग रहते हैं वो Pre Built PCs के ऊपर या लैपटॉप्स के ऊपर अब ज्यादा जाना प्रेफर कर दिया है और जो नीश मार्केट होता है Assembled PC का वो ही रह गया। लोग आज के समय में इसके ऊपर काफी ज्यादा कम जा रहे हैं और इनकी अवेलेबिलिटी भी यहाँ पे कम हो रही है और इसका one of the core reason है कि टेक्निकलिटीज भी ज्यादा और कंपोनेंट्स भी इतनी रेडिली अवेलेबल नहीं होते और होते तो उनके अमेजन और फ्लिपकार्ट पे प्राइसेस बहुत ज्यादा रहते हैं। देखने वाली बात है कि 2025 में PC इंडस्ट्री क्या रहती है और एक बिल्कुल ही नए एरा पे जाए। तो दोस्तों यार ये थी कहानी PC के बारे में बात करना चाहता था, चिप्स के बारे में बात करी, Windows के बारे में बात करी, apple के बारे में बात करी। बाकी आप लोगों का जो भी ओपिनियन है ना नीचे कमेंट सेक्शन में आप अपनी बात कह सकते हैं। Thank you देखने के लिए। वीडियो पसंद है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं आपसे मिलता हूँ अपने अगले वीडियो के अंदर। Good bye.